माई सेल्फ राहुल, चालीस साल का हो गया और नॉर्मली इस एज तक हर किसी की लाइफ में एक आधा बड़ा ट्विस्ट तो आ ही जाता है। मेरी लाइफ में भी एक ट्विस्ट आया, बहुत बड़ा ट्विस्ट, जिससे मेरी लाइफ ही बदल गई।
टीसी के साथ जो हुई तुम उसका सोलो विटनेस, इसलिए तुम हमारा साथ कोम्बन गांव जाती Chennai Express ले। कोम्बन एरिया में मेरा फादर का बहुत रिस्पेक्ट है। He's you know पेरियतलाई
टीचर।
इल्ले डॉन।
छुट्टी मनाने निकला था, तुमने मेरी छुट्टी कर दी। Don't underestimate the power of a common man.
कोई तो ना।
अयो, मीनम्मा को काट डालूंगा। ए मीनम्मा, मेरी डिक्शनरी में इम्पॉसिबल का शब्द ही नहीं है।
अच्छा, कहां से खरीदी ऐसी बकवास डिक्शनरी?
टिकट खरीद के बैठ जा सीट पे, निकल न जाए कहीं Chennai Express.
जब से मेरी लाइफ में आई हो, my life sucks Sucks.
What? Same here.
क्यों आई हो मेरे पास?
Get on the train, baby.
दोस्तों आज हम बात करेंगे एस आर के के मूवी के बारे में, यानी कि शाहरुख खान की एक सबसे बड़ी मूवी जो Chennai Express है। दोस्तों कहानी कुछ ऐसी है कि शाहरुख खान साहब अपने दादा की अस्थियां बहाने जाते हैं और जिस ट्रेन में वो अस्थियां बहाने जाते हैं उस ट्रेन का नाम है Chennai Express. और उसी ट्रेन में कुछ गुंडे दीपिका पादुकोण को, यानी कि इस फिल्म की लीड हीरोइन को किडनैप करके ले जा रहे हैं। तो उसी ट्रेन में, उसी Chennai Express ट्रेन में शाहरुख खान जी की उनसे मुलाकात होती है।
अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक उनके माँ बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूंगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज इस कहानी की मुझे सबसे ज्यादा जो अच्छी लगी वो है यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो जबरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं। And he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है, वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी।
और जिसका चलना हंड्रेड परसेंट तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए पाँच में से पाँच स्टार देता हूँ। अगर पाँच में से दस स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को। और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका जो कैरेक्टर है मीना का बहुत शानदार है। इसीलिए मेरे हिसाब से आज हिंदी हिंदुस्तान के जो तीन पायदान है सबसे ऊपर के वन टू थ्री, उसमें सबसे ऊपर दीपिका पादुकोण जी बैठी हुई है। बाकी सब हीरोइंस यानी कि उनके नीचे भी कोई नहीं है, बाकी सब हीरोइंस चार पाँच छः सात से आती है। बाकी सब विलेंस वगैरह साउथ इंडियंस है और सबने अपनी तरफ से बहुत अच्छा काम रोल निभाया है अपना अपना। म्यूजिक जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और फिल्म को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है इस फिल्म के म्यूजिक से। फिल्म का बेस्ट गाना वही है जो हमारे योयो हनी सिंह सुपरस्टार ने गाया है। हमारे रॉ स्टार की तरफ से दिया गया गाना लुंगी डांस आज भी, आज भी कई लोग उस गाने को गुनगुनाते हैं।
वो एक ऐसा सॉन्ग है जिसको कभी भुलाया नहीं जा सकता है। फिल्म के लोकेशंस माइंड ब्लोइंग है, मतलब आपको देखकर लगेगा कि यार क्या इंडिया में भी ऐसी जगह है। इस मूवी के कैमरामैन ने Rohit Shetty साहब को जबरदस्त तरीके से अपना सपोर्ट प्रोवाइड किया है। उन्होंने जो फिल्म शूट की है, शूट करके दी है, वो लाजवाब ब्रिलियंट है। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये फिल्म अपने पहले सीन से शुरू होती है, हंसते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं, तमिल डायलॉग्स आते रहते हैं लेकिन आपके समझ में नहीं आते हैं, आपको वो तमिल डायलॉग्स समझ में नहीं आते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आप उन डायलॉग्स को एंजॉय कर पाते हैं।
तो दोस्तों इस फुल मूवी के फैक्ट्स का आपको कैसी लगी मुझे comment सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को एक लाइक, अपने पूरे दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना कहीं मत जाइएगा। आज की वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ऐश कीजिए।
इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है, यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों इस कहानी में जो मिठास है वो ज़बरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं। And he is the best. एक शब्द में कहूँ तो the best. उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है, वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी और जिसका चलना हंड्रेड परसेंट तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए पाँच में से पाँच स्टार देता हूँ। अगर पाँच में से दस स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को। और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका जो कैरेक्टर है मीना का बहुत शानदार है। इसीलिए मेरे हिसाब से आज हिंदी, हिंदुस्तान के जो तीन पायदान है सबसे ऊपर के वन टू थ्री, उसमें सबसे ऊपर दीपिका पादुकोण जी बैठी हुई है। बाकी सब हीरोइंस यानी कि उनके नीचे भी कोई नहीं है। बाकी सब हीरोइंस चार पाँच छः सात से आती है। बाकी सब विलेंस वगैरह साउथ इंडियंस है और सबने अपनी तरफ से बहुत अच्छा काम रोल निभाया है अपना अपना। म्यूजिक जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और फिल्म को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है इस फिल्म के म्यूजिक से। फिल्म का बेस्ट गाना वही है जो हमारे योयो हनी सिंह सुपरस्टार ने गाया है। हमारे रो स्टार की तरफ से दिया गया गाना लुंगी डांस आज भी आज भी कई लोग उस गाने को गुनगुनाते हैं। वो एक ऐसा सॉन्ग है जिसको कभी भुलाया नहीं जा सकता है। फिल्म के लोकेशंस माइंड ब्लोइंग है, मतलब आपको देखकर लगेगा कि यार क्या इंडिया में भी ऐसी जगह है। इस मूवी के कैमरामैन ने Rohit Shetty साहब को जबरदस्त तरीके से अपना सपोर्ट प्रोवाइड किया है। उन्होंने जो फिल्म शूट की है, शूट करके दी है, वो लाजवाब ब्रिलियंट है। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये फिल्म अपने पहले सीन से शुरू होती है, हंसते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं, तमिल डायलॉग्स आते रहते हैं लेकिन आपके समझ में नहीं आते हैं, आपको वो तमिल डायलॉग्स समझ में नहीं आते हैं लेकिन उसके बावजूद भी आप उन डायलॉग्स को एंजॉय कर पाते हैं। अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक, उनके माँ-बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो जबरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं and he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उन
तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे comment सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। अगर इस वीडियो को आपने लाइक नहीं किया तो एक बड़ा सा लाइक, अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करे बिना कहीं ना जाइएगा। आज की वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, ऐश कीजिए।
एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी और जिसका चलना 100% तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए 5 में से 5 स्टार देता हूँ। अगर 5 में से 10 स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को। और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है।
दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनके अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक उनके माँ-बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो ज़बरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं and he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है, वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी और जिसका चलना हंड्रेड परसेंट तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए पाँच में से पाँच स्टार देता हूँ। अगर पाँच में से दस स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को, और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्ट।
दोस्तों अगर वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर, और ऐसे ही नए नए अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से जरूर कीजिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम, ऐश कीजिए।
इस फिल्म की लीड हीरोइन को किडनैप करके ले जा रहे हैं। तो उसी ट्रेन में, उसी Chennai Express ट्रेन में शाहरुख खान जी की उनसे मुलाकात होती है।
अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक उनके माँ बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो जबरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं। And he is the best. एक शब्द में कहूँ तो द बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है, वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी।
और जिसका चलना 100% तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए 5 में से 5 स्टार देता हूँ। अगर 5 में से 10 स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को। और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है। यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका जो कैरेक्टर है मीना का बहुत शानदार है। इसीलिए मेरे हिसाब से आज हिंदी, हिंदुस्तान के जो 3 पायदान है सबसे ऊपर के 1 2 3, उसमें सबसे ऊपर दीपिका पादुकोण जी बैठी हुई है। बाकी सब हीरोइंस यानी कि उनके नीचे भी कोई नहीं है, बाकी सब हीरोइंस 4 5 6 7 से आती है। बाकी सब विलेंस वगैरह साउथ इंडियंस है और सबने अपनी तरफ से बहुत अच्छा काम रोल निभाया है अपना अपना। म्यूजिक जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और फिल्म को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है इस फिल्म के म्यूजिक से। फिल्म का बेस्ट गाना वही है जो हमारे योयो हनी सिंह सुपरस्टार ने गाया है। हमारे रॉ स्टार की तरफ से दिया गया गाना लुंगी डांस आज भी, आज भी कई लोग उस गाने को गुनगुनाते हैं।
वो एक ऐसा सॉन्ग है जिसको कभी भुलाया नहीं जा सकता है। फिल्म के लोकेशंस माइंड ब्लोइंग है, मतलब आपको देखकर लगेगा कि यार क्या इंडिया में भी ऐसी जगह है। इस मूवी के कैमरामैन ने Rohit Shetty साहब को जबरदस्त तरीके से अपना सपोर्ट प्रोवाइड किया है। उन्होंने जो फिल्म शूट की है, शूट करके दी है, वो लाजवाब ब्रिलियंट है। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये फिल्म अपने पहले सीन से शुरू होती है, हंसते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं, तमिल डायलॉग्स आते रहते हैं लेकिन आपके समझ में नहीं आते हैं, आपको वो तमिल डायलॉग्स समझ में नहीं आते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आप उन डायलॉग्स को एंजॉय कर पाते हैं। दोस्तों आज हम बात करेंगे एस आर के के मूवी के बारे में, यानी कि शाहरुख खान की एक सबसे बड़ी मूवी जो Chennai Express है। दोस्तों कहानी कुछ ऐसी है कि शाहरुख खान साहब अपने दादा की अस्थियां बहाने जाते हैं और जिस ट्रेन में वो अस्थियां बहाने जाते हैं उस ट्रेन का नाम है Chennai Express. और उसी ट्रेन में कुछ गुंडे दीपिका पादुकोण को, यानी कि इस फिल्म की लीड हीरोइन को किडनैप करके ले जा रहे हैं। तो उसी ट्रेन में, उसी Chennai Express ट्रेन में शाहरुख खान जी की उनसे मुलाकात होती है। अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक, उनके माँ-बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है, यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों इस कहानी में जो मिठास है वो ज़बरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं। And he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है, वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है
दोस्तों, अगर आपको हमारे चैनल की वीडियोस पसंद आती है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर और वीडियो को एक बड़ा लाइक जरूर दीजिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।
भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए पाँच में से पाँच स्टार देता हूँ। अगर पाँच में से दस स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को, और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है।
दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका जो कैरेक्टर है मीना का, बहुत शानदार है। इसीलिए मेरे हिसाब से आज हिंदी हिंदुस्तान के जो तीन पायदान है सबसे ऊपर के वन टू थ्री, उसमें सबसे ऊपर दीपिका पादुकोण जी बैठी हुई है। बाकी सब हीरोइंस यानी कि उनके नीचे भी कोई नहीं है, बाकी सब हीरोइंस चार पाँच छः सात से आती है। बाकी सब विलेंस वगैरह साउथ इंडियंस है और सबने अपनी तरफ से बहुत अच्छा काम रोल निभाया है अपना अपना। म्यूजिक जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और फिल्म को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है इस फिल्म के म्यूजिक से। फिल्म का बेस्ट गाना वही है जो हमारे योयो हनी सिंह सुपरस्टार ने गाया है। हमारे रो स्टार की तरफ से दिया गया गाना लुंगी डांस आज भी आज भी कई लोग उस गाने को गुनगुनाते हैं। वो एक ऐसा सॉन्ग है जिसको कभी भुलाया नहीं जा सकता है। फिल्म के लोकेशंस माइंड ब्लोइंग है, मतलब आपको देखकर लगेगा कि यार क्या इंडिया में भी ऐसी जगह है। इस मूवी के कैमरामैन ने Rohit Shetty साहब को जबरदस्त तरीके से अपना सपोर्ट प्रोवाइड किया है। उन्होंने जो फिल्म शूट की है, शूट करके दी है, वो लाजवाब ब्रिलियंट है। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये फिल्म अपने पहले सीन से शुरू होती है, हंसते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं, तमिल डायलॉग्स आते रहते हैं लेकिन आपके समझ में नहीं आते हैं, आपको वो तमिल डायलॉग्स समझ में नहीं आते हैं लेकिन उसके बावजूद भी आप उन डायलॉग्स को एंजॉय कर पाते हैं। अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक, उनके माँ-बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों इस कहानी में जो मिठास है वो जबरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं। And he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी और जिसका चलना हंड्रेड परसेंट तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान के किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए पाँच में से पाँच स्टार देता हूँ। अगर पाँच में से दस स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है उन्होंने, बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को। और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका जो कैरेक्टर है मीना का बहुत शानदार है। इसीलिए मेरे हिसाब से आज हिंदी, हिंदुस्तान के जो तीन पायदान है सबसे ऊपर के वन टू थ्री, उसमें सबसे ऊपर दीपिका पादुकोण जी बैठी हुई है। बाकी सब हीरोइंस यानी कि उनके नीचे भी कोई नहीं है, बाकी सब हीरोइंस चार पाँच छः सात से आती है। बाकी सब विलेंस वगैरह साउथ इंडियंस है और सबने अपनी तरफ से बहुत अच्छा काम रोल निभाया है अपना अपना। म्यूजिक जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और फिल्म को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है इस फिल्म के म्यूजिक से। फिल्म का बेस्ट गाना वही है जो हमारे योयो हनी सिंह सुपरस्टार ने गाया है। हमारे रो स्टार की तरफ से दिया गया गाना लुंगी डांस आज भी, आज भी कई लोग उस गाने को गुनगुनाते हैं। वो एक ऐसा सॉन्ग है जिसको कभी भुलाया नहीं जा सकता है। फिल्म के लोकेशंस माइंड ब्लोइंग है, मतलब आपको देखकर लगेगा कि यार क्या इंडिया में भी ऐसी जगह है। इस मूवी के कैमरामैन ने Rohit Shetty साहब को जबरदस्त तरीके से अपना सपोर्ट प्रोवाइड किया है। उन्होंने जो फिल्म शूट की है, शूट करके दी है, वो लाजवाब ब्रिलियंट है। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये फिल्म अपने पहले सीन से शुरू होती है, हंसते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं, तमिल डायलॉग्स आते रहते हैं लेकिन आपके समझ में नहीं आते हैं, आपको वो तमिल डायलॉग्स समझ में नहीं आते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आप उन डायलॉग्स को एंजॉय कर पाते हैं।
अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक उनके माँ बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो ज़बरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं and he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी।
और जिसका चलना हंड्रेड परसेंट तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए पाँच में से पाँच स्टार देता हूँ। अगर पाँच में से दस स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को। और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका इस फिल्म की लीड हीरोइन को किडनैप करके ले जा रहे हैं, तो उसी ट्रेन में, उसी Chennai Express ट्रेन में शाहरुख खान जी की उनसे मुलाकात होती है। अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक उनके माँ-बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है।
और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है, यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो जबरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं। And he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट. उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है, वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी और जिसका चलना हंड्रेड परसेंट तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान के किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए पाँच में से पाँच स्टार देता हूँ। अगर पाँच में से दस स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को। और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका जो कैरेक्टर है मीना का बहुत शानदार है। इसीलिए मेरे हिसाब से आज हिंदी, हिंदुस्तान के जो तीन पायदान है सबसे ऊपर के वन टू थ्री, उसमें सबसे ऊपर दीपिका पादुकोण जी बैठी हुई है। बाकी सब हीरोइंस यानी कि उनके नीचे भी कोई नहीं है, बाकी सब हीरोइंस चार पाँच छः सात से आती है। बाकी सब विलेंस वगैरह साउथ इंडियंस है और सबने अपनी तरफ से बहुत अच्छा काम रोल निभाया है अपना अपना। म्यूजिक जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और फिल्म को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है इस फिल्म के म्यूजिक से। फिल्म का बेस्ट गाना वही है जो हमारे योयो हनी सिंह सुपरस्टार ने गाया है। हमारे रो स्टार की तरफ से दिया गया गाना लुंगी डांस आज भी, आज भी कई लोग उस गाने को गुनगुनाते हैं। वो एक ऐसा सॉन्ग है जिसको कभी भुलाया नहीं जा सकता है। फिल्म के लोकेशंस माइंड ब्लोइंग है, मतलब आपको देखकर लगेगा कि यार क्या इंडिया में भी ऐसी जगह है। इस मूवी के कैमरामैन ने Rohit Shetty साहब को जबरदस्त तरीके से अपना सपोर्ट प्रोवाइड किया है। उन्होंने जो फिल्म शूट की है, शूट करके दी है, वो लाजवाब ब्रिलियंट है। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये फिल्म अपने पहले सीन से शुरू होती है, हंसते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं, तमिल डायलॉग्स आते रहते हैं लेकिन आपके समझ में नहीं आते हैं, आपको वो तमिल डायलॉग्स समझ में नहीं आते हैं लेकिन उसके बावजूद भी आप उन डायलॉग्स को एंजॉय कर पाते हैं।
अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक, उनके माँ-बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो ज़बरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं। And he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है, वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी।
और जिसका चलना हंड्रेड परसेंट तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए पाँच में से पाँच स्टार देता हूँ। अगर पाँच में से दस स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को। और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है उनके। दोस्तों आज हम बात करेंगे एस आर के के मूवी के बारे में, यानी कि शाहरुख खान की एक सबसे बड़ी मूवी जो Chennai Express है। दोस्तों कहानी कुछ ऐसी है कि शाहरुख खान साहब अपने दादा की अस्थियां बहाने जाते हैं और जिस ट्रेन में वो अस्थियां बहाने जाते हैं उस ट्रेन का नाम है Chennai Express. और उसी ट्रेन में कुछ गुंडे दीपिका पादुकोण को, यानी कि इस फिल्म की लीड हीरोइन को किडनैप करके ले जा रहे हैं। तो उसी ट्रेन में, उसी Chennai Express ट्रेन में शाहरुख खान जी की उनसे मुलाकात होती है अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक उनके माँ बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो ज़बरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं। And he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी।
और जिसका चलना हंड्रेड परसेंट तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए पाँच में से पाँच स्टार देता हूँ। अगर पाँच में से दस स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को। और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका जो कैरेक्टर है मीना का बहुत शानदार है। इसीलिए मेरे हिसाब से आज हिंदी हिंदुस्तान के जो तीन पायदान है सबसे ऊपर के वन टू थ्री, उसमें सबसे ऊपर दीपिका पादुकोण जी बैठी हुई है। बाकी सब हीरोइंस यानी कि उनके नीचे भी कोई नहीं है, बाकी सब हीरोइंस चार पाँच छः सात से आती है। बाकी सब विलेंस वगैरह साउथ इंडियंस है और सबने अपनी तरफ से बहुत अच्छा काम रोल निभाया है अपना अपना। म्यूजिक जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और फिल्म को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है इस फिल्म के म्यूजिक से। फिल्म का बेस्ट गाना वही है जो हमारे योयो हनी सिंह सुपरस्टार ने गाया है। हमारे रो स्टार की तरफ से दिया गया गाना लुंगी डांस आज भी, आज भी कई लोग उस गाने को गुनगुनाते हैं।
वो एक ऐसा सॉन्ग है जिसको कभी भुलाया नहीं जा सकता है। फिल्म के लोकेशंस माइंड ब्लोइंग है, मतलब आपको देखकर लगेगा कि यार क्या इंडिया में भी ऐसी जगह है। इस मूवी के कैमरामैन ने Rohit Shetty साहब को जबरदस्त तरीके से अपना सपोर्ट प्रोवाइड किया है। उन्होंने जो फिल्म शूट की है, शूट करके दी है, वो लाजवाब ब्रिलियंट है। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये फिल्म अपने पहले सीन से शुरू होती है, हंसते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं, तमिल डायलॉग्स आते रहते हैं लेकिन आपके समझ में नहीं आते हैं, आपको वो तमिल डायलॉग्स समझ में नहीं आते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आप उन डायलॉग्स को एंजॉय कर पाते हैं। अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक, उनके माँ-बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो ज़बरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं and he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है, वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी और जिसका चलना 100% तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए 5 में से 5 स्टार देता हूँ। अगर 5 में से 10 स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को, और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका जो कैरेक्टर है मीना का बहुत शानदार है। इसीलिए मेरे हिसाब से आज हिंदी, हिंदुस्तान के जो 3 पायदान है सबसे ऊपर के 1 2 3, उसमें सबसे ऊपर दीपिका पादुकोण जी बैठी हुई है। बाकी सब हीरोइंस यानी कि उनके नीचे भी कोई नहीं है। बाकी सब हीरोइंस चार, पाँच, छः, सात से आती है। बाकी सब विलेंस वगैरह साउथ इंडियंस है और सबने अपनी तरफ से बहुत अच्छा काम रोल निभाया है अपना अपना। म्यूजिक जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और फिल्म को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है इस फिल्म के म्यूजिक से। फिल्म का बेस्ट गाना वही है जो हमारे योयो हनी सिंह सुपरस्टार ने गाया है। हमारे रो स्टार की तरफ से दिया गया गाना लुंगी डांस आज भी आज भी कई लोग उस गाने को गुनगुनाते हैं। वो एक ऐसा सॉन्ग है जिसको कभी भुलाया नहीं जा सकता है। फिल्म के लोकेशंस माइंड ब्लोइंग है, मतलब आपको देखकर लगेगा कि यार क्या इंडिया में भी ऐसी जगह है। इस मूवी के कैमरामैन ने Rohit Shetty साहब को जबरदस्त तरीके से अपना सपोर्ट प्रोवाइड किया है। उन्होंने जो फिल्म शूट की है, शूट करके दी है, वो लाजवाब ब्रिलियंट है। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये फिल्म अपने पहले सीन से शुरू होती है, हंसते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं, तमिल डायलॉग्स आते रहते हैं लेकिन आपके समझ में नहीं आते हैं, आपको वो तमिल डायलॉग्स समझ में नहीं आते हैं लेकिन उसके बावजूद भी आप उन डायलॉग्स को एंजॉय कर पाते हैं। इस फिल्म की लीड हीरोइन को किडनैप करके ले जा रहे हैं, तो उसी ट्रेन में, उसी Chennai Express ट्रेन में शाहरुख खान जी की उनसे मुलाकात होती है। अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक, उनके माँ-बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाईलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो जबरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं। And he is the best. एक शब्द में कहूँ तो द बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है, वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी और जिसका चलना 100% तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान के किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए 5 में से 5 स्टार देता हूँ। अगर 5 में से 10 स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को। और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका जो कैरेक्टर है मीना का बहुत शानदार है। इसीलिए मेरे हिसाब से आज हिंदी हिंदुस्तान के जो तीन पायदान है सबसे ऊपर के वन टू थ्री, उसमें सबसे ऊपर दीपिका पादुकोण जी बैठी हुई है। बाकी सब हीरोइंस यानी कि उनके नीचे भी कोई नहीं है, बाकी सब हीरोइंस चार पाँच छः सात से आती है। बाकी सब विलेंस वगैरह साउथ इंडियंस है और सबने अपनी तरफ से बहुत अच्छा काम रोल निभाया है अपना अपना। म्यूजिक जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और फिल्म को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है इस फिल्म के म्यूजिक से। फिल्म का बेस्ट गाना वही है जो हमारे योयो हनी सिंह सुपरस्टार ने गाया है। हमारे रो स्टार की तरफ से दिया गया गाना लुंगी डांस आज भी आज भी कई लोग उस गाने को गुनगुनाते हैं। वो एक ऐसा सॉन्ग है जिसको कभी भुलाया नहीं जा सकता है। फिल्म के लोकेशंस माइंड ब्लोइंग है, मतलब आपको देखकर लगेगा कि यार क्या इंडिया में भी ऐसी जगह है। इस मूवी के कैमरामैन ने Rohit Shetty साहब को जबरदस्त तरीके से अपना सपोर्ट प्रोवाइड किया है। उन्होंने जो फिल्म शूट की है, शूट करके दी है, वो लाजवाब ब्रिलियंट है। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये फिल्म अपने पहले सीन से शुरू होती है, हंसते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं, तमिल डायलॉग्स आते रहते हैं लेकिन आपके समझ में नहीं आते हैं, आपको वो तमिल डायलॉग्स समझ में नहीं आते हैं लेकिन उसके बावजूद भी आप उन डायलॉग्स को एंजॉय कर पाते हैं। इस फिल्म की लीड हीरोइन को किडनैप करके ले जा रहे हैं, तो उसी ट्रेन में, उसी Chennai Express ट्रेन में शाहरुख खान जी की उनसे मुलाकात होती है। अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक, उनके माँ-बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है, यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो जबरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं। And he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है, वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी और जिसका चलना 100% तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए पाँच में से पाँच स्टार देता हूँ। अगर पाँच में से दस स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को। और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका जो कैरेक्टर है मीना का बहुत शानदार है। इसीलिए मेरे हिसाब से आज हिंदी, हिंदुस्तान के जो तीन पायदान है सबसे ऊपर के वन टू थ्री, उसमें सबसे ऊपर दीपिका पादुकोण जी बैठी हुई है। बाकी सब हीरोइंस यानी कि उनके नीचे भी कोई नहीं है, बाकी सब हीरोइंस चार पाँच छः सात से आती है। बाकी सब विलेंस वगैरह साउथ इंडियंस है और सबने अपनी तरफ से बहुत अच्छा काम रोल निभाया है अपना अपना। म्यूजिक जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और फिल्म को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है इस फिल्म के म्यूजिक से। फिल्म का बेस्ट गाना वही है जो हमारे योयो हनी सिंह सुपरस्टार ने गाया है। हमारे रो स्टार की तरफ से दिया गया गाना लुंगी डांस आज भी, आज भी कई लोग उस गाने को गुनगुनाते हैं। वो एक ऐसा सॉन्ग है जिसको कभी भुलाया नहीं जा सकता है। फिल्म के लोकेशंस माइंड ब्लोइंग है, मतलब आपको देखकर लगेगा कि यार क्या इंडिया में भी ऐसी जगह है। इस मूवी के कैमरामैन ने Rohit Shetty साहब को जबरदस्त तरीके से अपना सपोर्ट प्रोवाइड किया है। उन्होंने जो फिल्म शूट की है, शूट करके दी है, वो लाजवाब, ब्रिलियंट है। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये फिल्म अपने पहले सीन से शुरू होती है, हंसते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं, तमिल डायलॉग्स आते रहते हैं लेकिन आपके समझ में नहीं आते हैं, आपको वो तमिल डायलॉग्स समझ में नहीं आते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आप उन डायलॉग्स को एंजॉय कर पाते हैं। अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक, उनके माँ-बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो ज़बरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं। And he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है, वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी और जिसका चलना 100% तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए 5 में से 5 स्टार देता हूँ। अगर 5 में से 10 स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को, और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक उनके माँ बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो ज़बरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं and he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी।
और जिसका चलना हंड्रेड परसेंट तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए पाँच में से पाँच स्टार देता हूँ। अगर पाँच में से दस स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को। और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका इस फिल्म की लीड हीरोइन को किडनैप करके ले जा रहे हैं, तो उसी ट्रेन में, उसी Chennai Express ट्रेन में शाहरुख खान जी की उनसे मुलाकात होती है। अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक उनके माँ-बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है।
और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है, यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो जबरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं। And he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट. उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है, वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी और जिसका चलना 100% तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए पाँच में से पाँच स्टार देता हूँ। अगर पाँच में से दस स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को। और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका जो कैरेक्टर है मीना का बहुत शानदार है। इसीलिए मेरे हिसाब से आज हिंदी, हिंदुस्तान के जो तीन पायदान है सबसे ऊपर के वन टू थ्री, उसमें सबसे ऊपर दीपिका पादुकोण जी बैठी हुई है। बाकी सब हीरोइंस यानी कि उनके नीचे भी कोई नहीं है, बाकी सब हीरोइंस चार पाँच छः सात से आती है। बाकी सब विलेंस वगैरह साउथ इंडियंस है और सबने अपनी तरफ से बहुत अच्छा काम रोल निभाया है अपना अपना। म्यूजिक जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और फिल्म को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है इस फिल्म के म्यूजिक से। फिल्म का बेस्ट गाना वही है जो हमारे योयो हनी सिंह सुपरस्टार ने गाया है। हमारे रो स्टार की तरफ से दिया गया गाना लुंगी डांस आज भी, आज भी कई लोग उस गाने को गुनगुनाते हैं। वो एक ऐसा सॉन्ग है जिसको कभी भुलाया नहीं जा सकता है। फिल्म के लोकेशंस माइंड ब्लोइंग है, मतलब आपको देखकर लगेगा कि यार क्या इंडिया में भी ऐसी जगह है। इस मूवी के कैमरामैन ने Rohit Shetty साहब को जबरदस्त तरीके से अपना सपोर्ट प्रोवाइड किया है। उन्होंने जो फिल्म शूट की है, शूट करके दी है, वो लाजवाब ब्रिलियंट है। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये फिल्म अपने पहले सीन से शुरू होती है, हंसते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं तमिल डायलॉग्स आते रहते हैं लेकिन आपके समझ में नहीं आते हैं, आपको वो तमिल डायलॉग्स समझ में नहीं आते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आप उन डायलॉग्स को एंजॉय कर पाते हैं। है शूट करके दी है, वो लाजवाब ब्रिलियंट है। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये फिल्म अपने पहले सीन से शुरू होती है, हंसते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं, तमिल डायलॉग्स आते रहते हैं लेकिन आपके समझ में नहीं आते हैं, आपको वो तमिल डायलॉग्स समझ में नहीं आते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आप उन डायलॉग्स को एंजॉय कर पाते हैं। अब वो साउथर्न प्लेस में यानी कि साउथ कैसे पहुंच जाते हैं उनके गांव तक, उनके माँ-बाप को मनाने के लिए, और वहीं पे उनकी लव स्टोरी शुरू होती है और क्या-क्या उन दोनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिल्म की कहानी बस इसी पर आधारित है, यानी कि एक लव स्टोरी पर आधारित है। इस कहानी के जो हाइलाइट्स है वो ये है कि उसमें घटिया बना यानी कि वाहियात बना बिल्कुल भी नहीं है। ना गाली है इस फिल्म में, ना किसिंग सीन्स है, ना कुछ एक्सट्रीम इंटीमेसी है, ना कुछ एक्सट्रीम सेक्सुअल एक्ट्स है। ये बिल्कुल एक साफ सुथरी और सिंपल लव स्टोरी है। इसके लिए मैं Rohit Shetty साहब को सैल्यूट करना चाहूँगा। जी हाँ, Rohit Shetty साहब आपने बहुत ही बढ़िया और साफ सुथरी फिल्म हम लोगों को दी है और उसी लव स्टोरी में भर भर कर यानी कि इतनी अच्छी कॉमेडी रखी गई है, उस कॉमेडी का लेवल भी इतनी फिल्टर्ड है। सबसे बेस्ट चीज़ इस कहानी की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी लगी वो है यानी कि इस मूवी की जो स्टोरी है, सिंपल लव स्टोरी को देखते देखते इस मूवी के स्टार्टिंग से लेकर जो कॉमेडी सीन्स डाले गए हैं, आप उन कॉमेडी सीन्स को इतनी अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाते हैं, उस मूवी से इतनी अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाते हैं कि आप इस मूवी के स्टार्टिंग से लेके इस मूवी के क्लाइमैक्स सीन तक यानी कि एंडिंग तक आपको ये फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करेगी। दोस्तों, इस कहानी में जो मिठास है वो जबरदस्त है। अब बात करते हैं इस मूवी के डायरेक्शन की। Rohit Shetty साहब ने एक बार फिर से ये अपने आप को प्रूव कर दिया कि वो इंडियन सिनेमा के बेस्ट एंड बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं। And he is the best. एक शब्द में कहूँ तो दी बेस्ट। उनकी हर फिल्म ऐसी फिल्म होती है जिसको फैमिली एक साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं, एक साथ बैठकर एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ले सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़े तक एक साथ में बैठकर देख सकते हैं। वो डायरेक्टर जो ये समझते हैं कि सिर्फ गालियों से या फिर जो अश्लील शब्द होते हैं उनसे फिल्म हिट होती है, एक्सट्रीम romance से फिल्म हिट होती है, किसिंग सीन से फिल्म हिट होती है, उन सभी को Rohit Shetty से जाकर लेसन लेना चाहिए कि फुल ऑन एंटरटेनमेंट मूवीज जो एंटरटेनमेंट बहुत ऊंची तरह से करती है, वैसी ही फिल्म कैसी बनानी चाहिए। एक और बात उन्होंने प्रूफ कर दी कि फिल्म जो है वो डायरेक्टर का बच्चे की तरह होती है। अगर आपके पास एक बेस्ट डायरेक्टर है तो आपकी फिल्म का बेहतरीन बनना, उस मूवी का हिट होना आपकी गारंटी बन जाती है। शाहरुख खान जी ने इससे पहले और भी डायरेक्टर के साथ फिल्में बनाई, बस वो चूक गए, लेकिन इस बार उनका निशाना जो था एकदम सटीक था, एकदम मिडिल पॉइंट पर जाके लगा, जो बोलते हैं ना बुल्सआई, उन्होंने वो कर कर दिखाया। Rohit Shetty साहब ने उनको एक ऐसी फिल्म बनाकर दी है जो सदियों तक याद रखी जाएगी और जिसका चलना हंड्रेड परसेंट तय है। ये सिर्फ और सिर्फ Rohit Shetty साहब ही कर सकते थे। मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की किसी और डायरेक्टर में ये हिम्मत नहीं हो सकती थी कि एक हिंदी फिल्म में कुछ तमिल डायलॉग्स रखे और वो भी पूरी कन्विंसिंग पावर के साथ, पूरी जो कनेक्टिविटी पावर के साथ कि वो तमिल डायलॉग्स भी हिंदी ऑडियंस को उतना ही एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करेंगे। उन तमिल डायलॉग्स में भी उतनी ही पावर होगी। उन तमिल डायलॉग्स के साथ भी जो हिंदी ऑडियंस होती है उनको ये फिल्म उतनी ही अच्छी लगेगी। रोहित ने ज़बरदस्त काम किया है और उनको मैं इस मूवी के लिए, इस मूवी को डायरेक्शन देने के लिए पाँच में से पाँच स्टार देता हूँ। अगर पाँच में से दस स्टार मिलते दे सकता था तो ज़रूर से ज़रूर देता। शाहरुख खान साहब एस आर के हमेशा की तरह बहुत ही हैंडसम और बहुत ही बढ़िया है। उन्होंने लव से लेके फाइट्स के सभी सीन्स को एकदम अपने अंदर लेकर जिया है। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पोर्ट्रे किया है उस कैरेक्टर को, यानी कि राहुल के कैरेक्टर को। और उन्होंने इस फिल्म के कैरेक्टर को लेकर बहुत ज़्यादा मेहनत की है। उन्होंने ये भी कहा था कि वो अपने दोस्तों के साथ जिससे भी बातें करते थे वो राहुल बनकर ही बातें करते थे, क्योंकि उनको आसानी होती थी इस मूवी के जो कैरेक्टर, इस मूवी का जो कैरेक्टर था राहुल, उसे पोर्ट्रे करने में। Deepika Padukone super mind blowing fantastic, वो इस मूवी में बहुत ही अच्छी लगी है, यानी कि उनके जो कॉस्ट्यूम डिजाइन्स थे बहुत ही बढ़िया है। दीपिका ने ये बात साबित कर दी है कि हिंदुस्तान की सबसे खूबसूरत हीरोइन होने के साथ-साथ सबसे बढ़िया एक्ट्रेस भी है। वो ज़बरदस्त एक्टिंग करती है और ऐसा कॉम्बिनेशन मिलना जो इस फिल्म में था बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एक बार फिर से मैं Rohit Shetty साहब की तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने इस फिल्म की जो भी हीरोइन है यानी कि दीपिका पादुकोण, उनसे बहुत अच्छे से काम निकलवाया है। उनका जो कैरेक्टर है मीना का बहुत शानदार है। इसीलिए मेरे हिसाब से आज हिंदी हिंदुस्तान के जो तीन पायदान है सबसे ऊपर के वन टू थ्री, उसमें सबसे ऊपर दीपिका पादुकोण जी बैठी हुई है। बाकी सब हीरोइंस यानी कि उनके नीचे भी कोई नहीं है। बाकी सब हीरोइंस चार, पाँच, छः, सात से आती है। बाकी सब विलेंस वगैरह साउथ इंडियंस है और सबने अपनी तरफ से बहुत अच्छा काम रोल निभाया है अपना अपना। म्यूजिक जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और फिल्म को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है इस फिल्म के म्यूजिक से। फिल्म का बेस्ट गाना वही है जो हमारे योयो हनी सिंह सुपरस्टार ने गाया है। हमारे रो स्टार की तरफ से दिया गया गाना लुंगी डांस आज भी आज भी कई लोग उस गाने को गुनगुनाते हैं। वो एक ऐसा सॉन्ग है जिसको कभी भुलाया नहीं जा सकता है। फिल्म के लोकेशंस माइंड ब्लोइंग है, मतलब आपको देखकर लगेगा कि यार क्या इंडिया में भी ऐसी जगह है। इस मूवी के कैमरामैन ने Rohit Shetty साहब को जबरदस्त तरीके से अपना सपोर्ट प्रोवाइड किया है। उन्होंने जो फिल्म शूट की है, शूट करके दी है, वो लाजवाब ब्रिलियंट है। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये फिल्म अपने पहले सीन से शुरू होती है, हंसते रहते हैं, एंजॉय करते रहते हैं, तमिल डायलॉग्स आते रहते हैं लेकिन आपके समझ में नहीं आते हैं, आपको वो तमिल डायलॉग्स समझ में नहीं आते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आप उन डायलॉग्स को एंजॉय कर पाते हैं।